कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद इस बॉटल को हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए एक ऐसा DIY लेकर आई हूँ जो कि आपके किचन के काफ़ी रुपए बचा देगा और बहुत ही काम की चीज़ बनकर तैयार हो जाएगी इस वेस्ट पेप्सी के बोतल से। इस kitchen DIY बनाने के लिए हमें एक खाली पेप्सी का बोतल चाहिए। यहाँ पर मैंने दो लीटर की पेप्सी के बोतल का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो एक लीटर या 500 ग्राम वाली पेप्सी के बोतल से भी बना सकते हैं। सबसे पहले इसका स्टिकर निकाल देंगे हम और दोनों साइड से हमें इसे काटना है बहुत ही सावधानी से। अगर आपके पास कटर हो तो आप उससे काटें, नहीं तो किसी चाकू को गर्म कर कर भी काट सकते हैं, पर ध्यान रहे बहुत ही सावधानी से काटें, कहीं आपके हाथ में लग ना जाए। तो देखिए वीडियो में किस तरीके से मैं दोनों साइड में जो लाइन होती है पेप्सी के बोतल में, वहाँ से हमें काट कर हटा देना है। और हमें इस DIY को बनाने के लिए इसे बीच का पार्ट ही चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैंने जो बीच का पार्ट था बॉटल का वो निकाल लिया है। अब बहुत ही आसानी से हम एक kitchen DIY बनाएंगे जो कि हर किचन में काम आने वाला है। तो नेक्स्ट जो हमने लिया है वो लिया है एक पिल्लो कवर जो कि बहुत ही पुराना था। तो ये एक कपड़ा आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो काफ़ी पुराना हो और यूजलेस हो। तो एक पिल्लो कवर को मैंने इस तरीके से इसकी सिलाई को हटा दिया है। अब इसे हमें थोड़ा सा कपड़ा लेना है, जितना कि पेप्सी के बोतल में हम लपेट सकें उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा हम लेंगे। तो अंदाजे से मैं यहाँ पर कपड़ा ले रही हूँ। आप जिस हिसाब से बॉटल का साइज होगा उस हिसाब से आप कपड़े को ऐसे इस तरीके से नाप कर ले सकते हैं। जितना कपड़ा मुझे चाहिए इसको बनाने के लिए तो इतना मैं इसमें से ले लूँगी। और उसके बाद हम सुई धागे की मदद से इसका एक बहुत ही काम का DIY बनाएंगे। एक बार आपने ये खाली पेप्सी की बोतल से बनाकर अपने किचन में रख लिया तो हर रोज़ काम आने वाली ये DIY है और किसी को पता नहीं चलेगा कि इतनी काम की चीज़ आपने इस खाली पेप्सी के बोतल से बनाया है। तो देखिए जितना साइज़ बॉटल का था उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने इसमें लपेट कर देखा है तो ये कपड़ा है। अब एक सुई धागा लेंगे हम और इसके दोनों किनारी को सिल देंगे। ऊपर नीचे से हमें दोनों साइड से एक एक इंच की सिलाई लगानी है, जिसमें हम एक डोरी डालेंगे ऊपर नीचे बांधने के लिए। और जो दो साइड ओपन है कपड़े का उसको हम सिल देंगे। जिस तरीके से पिल्लो के कवर में ऊपर नीचे डोरी लगी रहती है और साइड से सिलाई लगी रहती है, इसी तरीके से हमें इसे सिलना है। इसे आप हाथ से भी सिल सकते हैं और अगर आपके पास मशीन है तो आप सिलाई मशीन से भी सिल कर तैयार कर सकते हैं। आपके पास कोई भी पुराना कपड़ा हो, सूट हो, साड़ी हो, चुन्नी हो, पिल्लो कवर हो, आप किसी भी कपड़े से बना सकते हैं। मेरे पास ये पिल्लो कवर था तो मैं इसमें से ही इसके साइज़ का कपड़ा निकाल कर इसे बना रही हूँ। Cook With Apni Rasoi के माध्यम से मैं आपके साथ टेस्टी टेस्टी रेसिपी तो शेयर करती हूँ, साथ ही साथ आपके लिए kitchen DIY और किचन रिव्यू की वीडियो भी शेयर करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए। अगर आप यही वीडियो फेसबुक और इंस्टाग्राम के माध्यम से देख रहे हैं तो वहाँ भी मुझे फॉलो ज़रूर करें। मैं आपके लिए हर रोज़ एक ऐसी रेसिपी लेकर आती हूँ जो कम समय में तो बनती है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी होती है। तो ऐसी ही और रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी कोई भी नई रेसिपी या फिर DIY videos आपसे ना छूटे, आप सबसे पहले देख पाएँ। ये बिल्कुल फ्री है। तो देखिए अब हमने कपड़े को दोनों साइड से सिलकर तैयार कर लिया है। अब साइड से अब सिलाई लगा देंगे इसे और आधा आधा इंच हम छोड़ देंगे कपड़े को डोरी डालने के लिए। तो बिल्कुल छोटी छोटी टाके देकर इसे सिलेंगे साइड से। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि इस खाली पेप्सी के बोतल से एक कितनी काम की चीज़ आप बना सकते हैं जो हर रोज़ आपके किचन में काम आएगी और काफ़ी सारे आपके पैसे भी बचाएगी। तो मैं यहाँ पर छोटी छोटी टाके लगाकर साइड की सिलाई लगा रही हूँ और देखिए अब मैंने सिलाई लगाकर इस कपड़े को तैयार कर लिया है। तो अब इसको सीधा कर लेंगे और इसके अंदर जो हमने पेप्सी के बॉटल को ऊपर नीचे से काट कर रखा था वो इसके अंदर डाल देंगे। तो जो हमने आधा आधा इंच जगह छोड़ी थी डोरी डालने के लिए, पहले उसमें नाड़ा डालेंगे और उसके बाद इसमें हम जो पेप्सी के बॉटल को काट कर रखा था उसे डाल देंगे। Cook With Apni Rasoi के माध्यम से मैंने आपके साथ पहले भी कई kitchen DIY शेयर किए हैं। कुछ वीडियोस के लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, तो वो भी आप जाकर ज़रूर देखें। अगर आपको लगता है कि ये kitchen DIY आपके काम की चीज़ है तो आप ये वीडियो अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिश्तेदार के साथ शेयर ज़रूर करें। तो एक डोरी को मैंने दो हिस्सों में काट लिया है। अब सेफ्टी पिन की मदद से हम दोनों साइड इस डोरी को डाल देंगे और बांध देंगे हम। जब दोनों साइड से डोरी डालकर आप तैयार कर लें इसे, तो उसके बाद इसमें डाल दें जो पेप्सी का बोतल काट कर हमने रखा था उसे। तो देखिए एक साइड मैंने इस डोरी को डाल दिया है, अब दूसरी साइड भी डाल रही हूँ। इसी तरीके से आप सिल कर दोनों साइड पहले डोरी डाल दें और उसके बाद इसके अंदर जो पेप्सी का बॉटल था उसे डाल दें और इसे वॉल पर टांग दें। ये देखने में भी बहुत ही अट्रैक्टिव और सुंदर लगेगा और इसके अंदर आप रख सकते हैं जो पॉलीथीन हमारे घर में यूज़ होती है। कई बार हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है पॉलीथीन की और हम इधर उधर रख कर भूल जाते हैं या फिर हम कूड़े में फेंक देते हैं। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा kitchen DIY लेकर आई हूँ जिसमें आप जो भी आपके पास खाली पॉलीथीन हो इसमें स्टोर कर सकते हैं और इसे में से निकाल कर कभी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही कम समय में हमारा ये kitchen DIY बनकर तैयार हो गया है और दोनों साइड से इस डोरी को हम बांध देंगे और एक साइड की डोरी से हम इसे दीवार पर टांग देंगे किसी छोटी मोटी कील पर। तो ऊपर से आप इसमें जितनी भी बची हुई आपके पास खाली पॉलीथीन है इसे डालते जाएं और आगे मैं आपको दिखाऊंगी इसी वीडियो में कि आप यहाँ से कैसे निकाल सकते हैं। तो देखिए ऊपर से मैंने पॉलीथीन डाला है और नीचे से इस तरीके से ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो आइए इसे एक दीवार पर टांग देते हैं। तो देखिए जब ये दीवार पर टंगा हुआ है तो किसी को भी ऐसे पता नहीं चलेगा कि आपने इसमें पॉलीथीन रखा है और बहुत ही अच्छा अट्रैक्टिव आपके किचन में ये लगेगा टंगा हुआ। तो देखा आपने कितनी काम की चीज़ है ये खाली पड़ी बॉटल से आप मिनटों में ये DIY बना सकते हैं, जो कि काफ़ी काम की चीज़ है। kitchen DIY की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट DIY या रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।